तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज हम लोग बात करेंगे अडानी पावर के ऊपर। और अडानी पावर काफ़ी हाई से नीचे आ चुका था, कहाँ से? लमसम चार सौ इकतीस रुपये के रेंज से टूट करके यहाँ तक आया था तीन सौ एक सौ तैंतीस रुपये के भाव तक। अब देखो उसने लगातार एक हाई बनाया है और ये स्टॉक भागना तय किया और भागते रहा अभी तक। आ, कुछ अडानी को, अडानी शेयर को लेकर के कुछ गुड न्यूज आए, तो अडानी शेयर को लेकर के कुछ गुड न्यूज आए और अभी ये स्टॉक लगातार भागने में लगे। जितने भी अडानी के स्टॉक है तो भागने में लगे हुए हैं। तो करंटली हम लोग बात कर रहे हैं कहाँ, अडानी पावर के ऊपर। और ये स्टॉक मुझे ऐसा लग रहा है कि इस लेवल को कहाँ पे 221 वाले रेंज को, 221 से 214, 214 से 221 वाले रेंज को हो सकता है रेजिस्टेंस फेस करे और इस लेवल को ये रेजिस्टेंस फेस करके हो सकता है कुछ पॉइंट नीचे भी आ सकता है। ठीक है, तो इस लेवल को आप और कुछ पॉइंट तक नीचे आ सकता है, ज़्यादा नहीं। फिर अगर ये नीचे आएगा तो एक सौ चौरासी रुपये के रेंज तक नीचे आ सकता है, बट आने की उम्मीद बहुत ही कम है। लेकिन कुछ भी हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट जब इसने पहली बार गिरा तो कहाँ तक आया था, एक सौ उनचालीस रुपये के भाव तक आया। फिर वहाँ से भागना स्टार्ट किया इस स्टॉक ने, लगातार भागते रहा और 180 का हाई लगाया। फिर इसने इस वाले पॉइंट को फेस किया, रेजिस्टेंस फेस करके, और ये स्टॉक फिर से नीचे गिरा कहाँ तक, 135 के रेंज तक। और फिर यहाँ से भागना स्टार्ट हुआ, भागते रहा भागते रहा, इस ये भी नहीं कुछ किया इस बार, और इसे ब्रेकआउट किया। कुछ समय तक रुका था यहाँ पे, रेजिस्टेंस फेस किया हल्का सा, फिर ब्रेकआउट जैसे दिया, अब फिर पहुँचने वाला इस लेवल पे अपने रेजिस्टेंस के पास। ठीक है, दो सौ तेरह चौदह का चौदह का रेजिस्टेंस है। और यहाँ पहुँचने के बाद देखो अगर इसे ब्रेकआउट करता है ये स्टॉक तो डेफिनेटली कहाँ का हाई लगाएगा, दो सौ चौवालीस रुपये का। अगर ब्रेकआउट करता है दो सौ चौवालीस का हाई लगाएगा, और इस रेंज में अगर मिलता है तो डेफिनेटली बाय करो, होल्ड कर दो सौ चार रुपये से आप कहाँ के लिए होल्ड करोगे, दो सौ तेरह रुपये के लिए होल्ड करेंगे। कुछ परसेंट का रिटर्न बना करके बना सकते हैं। लेकिन इस स्टॉक के यहाँ अगर रेजिस्टेंस फेस करता है तो आपको फिर ये आएगा कहाँ पे, यहाँ पे आ सकता है 180 की रेंज में। तो 180 रेंज बहुत अच्छा बाइंग प्राइस बनती है अगर यहाँ आता है स्टॉक तब। अगर इस रेंज को ब्रेकआउट करता है तो डायरेक्ट ये स्टॉक आएगा 242 के रेंज में। ठीक है, तो ऐसे हम लोग काम करके चल सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।